hello students, तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो exercise 10.1 का क्वेश्चन नंबर सेकेंड। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है इसमें पूछा क्या हुआ है, the base of an equilateral triangle with side 2a lies along the y axis such that the mid point of the base is at the origin, find vertices of the triangle. मतलब कि इसमें एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया हुआ है जिसका जो साइड है वो 2a है, जो कि लाई कर रहा है अलोंग द वाई एक्सिस, और कुछ इस तरीके से कि जो मिड पॉइंट है, the mid point of the base is at the origin, जो बेस का जो मिड पॉइंट है वो ओरिजिन पे है। तो हमें उसके वर्टिसेस बताने हैं ट्रायंगल के। तो देखिए ये क्वेश्चन किस तरीके से होगा। सबसे पहले तो बोला क्या हुआ है कि बेस जो है इक्विलेटरल ट्रायंगल का वो 2a है, ठीक है। तो यानी कि अगर हम देखें तो यहाँ पे ये जो ट्रायंगल इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसके सारे साइड्स आपस में इक्वल हो। तो अगर हम ऐसा सपोज कर लें कि ये जो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो इसका ये जो साइड है वो 2a होगा, ये भी साइड 2a होगा और ये भी साइड 2a होगा, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है क्या, जिसके सारे साइड्स आपस में सेम हो। अब बोला क्या हुआ है, the base of an equilateral triangle with side 2a lies along the y axis such that the mid point of the base of its at origin. मतलब इसका जो मिड पॉइंट है बेस का वो ओरिजिन पे है। तो ये देखिए अगर आप देखें तो ये कुछ इस तरीके से हम इसको कह सकते हैं कि ये 2a है, तो अगर हम यहाँ से कुछ एक्सिस ड्रॉ कर दें तो ये हो गया हमारा वाई एक्सिस, और ये अगर इसको ड्रॉ करें तो ये हमारा एक्स एक्सिस की तरह फॉर्म करेगा। तो यहाँ पे ये जो 2a है, अब बोल रहा है कि ये जो वाई एक्सिस, ये जो बेस है ये इसको ओरिजिन पे कट कर रहा है, मतलब मिड पॉइंट, जो इस बेस का मिड पॉइंट है वो ओरिजिन पे है। तो यानी कि यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वो ए होगा और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वो होगा, तभी तो ये दोनों का सम जो है 2a होगा। तो कुछ इस तरीके से। और ओरिजिन का जो हमारा कोऑर्डिनेट होता है वो 0, 0 होता है, और ये क्योंकि ए डिस्टेंस पे है तो इसका कोऑर्डिनेट ए कॉमा ज़ीरो आ गया और इसका भी coordinate a comma minus a comma zero आ गया, क्योंकि इधर माइनस ए डिस्टेंस पे है। अब अगर हम देखें तो हमें क्या चाहिए, हमें यहाँ पे इसके तीनों जो वर्टिसेस हैं इसके कोऑर्डिनेट्स चाहिए। तो जब तीनों वर्टिसेस के अगर हम कोऑर्डिनेट्स निकालने चाहें तो हमें दो वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स ऑलरेडी हमें गिवन है, एक जो वर्टेक्स है ये इसका कोऑर्डिनेट हमें चाहिए। अब इसके कोऑर्डिनेट के लिए हमें चाहिए क्या होगा, ये इसका जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। तो अगर हम इसका नेम कर दें ए बी सी, ये ट्रायंगल ए बी सी है, तो यहाँ पे हम इस ट्रायंगल ए ओ सी में, यहाँ पे अगर हम ओरिजिन ले लें तो इस ट्रायंगल ए ओ सी में अगर हम देखें तो ये ए है, ये ओ है और ये सी है। यहाँ पे ये ए है, ये टू ए है डिस्टेंस, तो हमें ओ फाइंड करना है और ये 90 डिग्री फॉर्म कर रहा है, तो यहाँ पे हम पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे। तो यहाँ से अगर जब हम पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है, according To Pythagoras theorem. तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि यहाँ से हम लिख सकते हैं ए सी स्क्वायर यानी hypotenuse square is equal to base square यानी कि O C square plus perpendicular square यानी कि ओ ए स्क्वायर। अब यहाँ से अगर हम देखें तो ए सी की जो वैल्यू है वो टू ए है, तो हम इसको लिख सकते हैं two A square. O C की जो वैल्यू है वो ए है, तो इसको A square plus O A का हमें वैल्यू फाइंड करना है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं इसको फोर ए स्क्वायर माइनस, ये इधर आएगा तो A square is equal to O A square. यहाँ से हम इसको माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर और ये ओ ए स्क्वायर। यहाँ से ओ ए की अगर वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा under root three A square और ये आ जाएगा अंडर रूट थ्री और ए। तो हमें ओ ए की वैल्यू मिल चुकी है जो कि रूट थ्री ए है। तो अगर हम यहाँ से देखें तो हमें ये रूट थ्री ए मिल गया, यानी कि वाई एक्सिस पे इसका जो डिस्टेंस है वो रूट थ्री है, तो यानी कि इसका जो कोऑर्डिनेट होगा वो zero comma root three A होगा। तो इस तरीके से हमारा जो ट्रायंगल है उसके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो देखिए क्या होंगे। तो अगर हम देखें तो ये जो कोऑर्डिनेट है, अगर जब भी हम कभी ये रूट से बाहर लेते हैं तो यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव आ जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पे पॉजिटिव और हो सकता है कि ये ट्रायंगल नीचे भी फॉर्म हो रहा हो, ऐसा कोई जरूरी तो कंडीशन बोला नहीं कि ऊपर हो रहा होगा, तो इसलिए पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकता है। तो इस केस में जो हमारे ट्रायंगल का, इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो, अ, वर्टिसेस का कोऑर्डिनेट होगा वो लिख सकते हैं, therefore the vertices of equilateral triangle B. तो वो क्या क्या होगा, देखिए सबसे पहला तो होगा माइनस ए कॉमा ज़ीरो, फिर दूसरा जो कोऑर्डिनेट होगा वो ए कॉमा ज़ीरो, और तीसरा जो कोऑर्डिनेट होगा वो zero comma root three A. और या तो दूसरा कोऑर्डिनेट क्या हो सकता है, ये दोनों तो सेम ही रहेंगे क्योंकि इसमें कोई चेंज नहीं होने वाला है, तो ये ए कॉमा जीरो रहेगा, लेकिन यहाँ पे नेगेटिव हो सकता है तो zero comma minus root three A इस तरीके से हो सकता है। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, और अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के साथ अगले वीडियो में।